बजाज की बाइक्स तो हर सेग्मेंट में आती हैं हर रेंज में आती हैं और इस वक्त कम्पनी अपनी पलसर के सबसे छोटे वर्जन पर काम कर रही है यह चोटा वर्जन पलसर 125 एहनस जोकी भारत में बनता तो है लेकिन बिकता रही जी हां कम्पनी इस गाड़ी को भारत में भी लॉंच कर सकती है अब यह गाड़ी भारत में कब लॉंच होगी और इसमें क्या खास होगा वो आपको बताएं उसके पहले इतना ही कहेंगे कि प्लीज आप हमारे चैनल एंजे हिंदी को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो मिस न करें हालांकि इसे लॉंच करने के लिए कम्पनी थोड़ी अलग रणनीती बना सकती है और इसे कम्पनी एंट्री लेविल पलसर के तोर पर लॉंच कर सकती है इसका नाम भी पलसर नियोन हो सकता है चुकि यह गाड़ी 125 CC सेग्में में होगी तो इसमें ABS की जरूवत नहीं होगी लेकिन इसमें कमबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम की जरूवत तो होगी ही एंजिन की बात की जाए तो गाड़ी में 124.5 CC का एंजिन मिलेगा जिससे 11.8 BHP की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉक मिलता है इस एंजिन में आपक तो हमें पता नहीं चला है लेकिन ये जरूर है कि नई पलसर 125 लुक्स के मामले में बहुत ही स्टाइलिश रहेगी अब देखना ये है कि लॉंच होने के बाद आपको ये गाड़ी कैसी लगती है और अगर आप इसके बारे में और जानना चाहते हैं तो कमेंट जरूर हम आपको नई जानकरी जल से जल ला कर देंगे साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा थैंक यू वेरी माच